देखिए फ्रेंड, शाम के बज गए हैं चार और मैंने अपने सारे कपड़े धो लिए हैं। कपड़े धोने के बाद मैंने किया अपना हेड वॉश। तो देखिए बाल मेरे गीले हैं, बाल मेरे अभी तक नहीं सूखे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं होगी रेडी।
तो चलिए चलते हैं आज वैष्णो धाम, वैष्णो धाम मंदिर में माता जी के दर्शन करने। ये मंदिर के बाहर की शॉप है और देखिए ले लेते हैं यहाँ पे प्रसाद माता जी को चढ़ाने के लिए। ये मंदिर के एंट्री का गेट है, देखिए ले लेते हैं एंट्री और करते हैं अब दर्शन। आपको पूरा मंदिर दिखाती हूँ मैं, बहुत बड़ा मंदिर है ये। ये देखिए शेर का मुख है, ये ये दीवार बना रखा है शेर के मुख का। यहाँ से ले लेते हैं एंट्री। आ गई हूँ मैं शेर के मुख से अंदर। तो अब देखिए यहीं पे माता जी को प्रसाद चढ़ा देते हैं। ये रहे हमारे माता जी, वैष्णो माता जी हैं ये। वैष्णो मंदिर आई हूँ मैं, इसे वैष्णो धाम है ये, जो बड़ा वैष्णो धाम है कटरा में, कटरा में सॉरी कटरा में जो वैष्णो धाम है बड़ा, ये उसी का ही सेम देख के पूरा मंदिर बनाया गया है। ये है रामदेव बाबा विष्णु अवतार। और देखिए ये इस इनके दर्शन मैंने आपको कराई दिए माता जी के। और देखिए ये है भोले बाबा शिव जी जी का मंदिर, मतलब उनकी मूर्ति है ये। तो देखिए ये हमारा मंदिर सेम वैष्णो माता का जो बड़ा धाम है कटरा में, उनके सेम वैसे ही बनाया गया है, उनके सेम टू सेम। तो देखिए इसमें भी जैसे देखिए बाण गंगा, गंगा जी का मंदिर और हनुमान जी, वो क्या बोलते हैं उसको, गर्भ गुफा, हनुमान जी ने बाहर बैठ के रक्षा की थी ना गर्भ गुफा की, वो गर्भ गुफा और बाबे का मंदिर, भैरव बाबा का मंदिर। रास्ते में मतलब जितने भी आते हैं ना फ्रेंड्स, बड़े कटरा के वैष्णो धाम के मंदिर में जितने भी रास्ते में छोटे छोटे माता जी के मंदिर आते हैं, माता जी ने जो भी अपने चमत्कार दिखाए थे वो सारे इसमें सेम टू सेम मंदिर बना रखे हैं रास्ते में, सेम टू सेम वही मंदिर यहाँ भी रास्ते में आते हैं। तो देखिए चलते हैं ऊपर, मैं आपको आज आप ये पूरा मंदिर घुमाऊंगी, मतलब माता जी के पूरे कटरा के ऐसी फीलिंग आएगी जैसे हम कटरा के दर्शन कर रहे हैं। तो देखिए ये है महिषासुर मर्दिनी माता जी की तस्वीर, पत्थर के ऊपर बनाई गई है, तराश के उन्हें पत्थर को कारीगरी की हुई है पत्थर पे। तो देखिए चलते हैं आगे। ये देखिए धूप है, सूरज की रोशनी आ रही है, शाम होने वाली है, तो इसलिए देखिए पश्चिम की तरफ ये सूरज जो है पीछे को आया हुआ है।
और देखिए ये है गंगा मैया, गंगा मैया के दर्शन कर लीजिए। ये बाण गंगा आई है सबसे पहले रास्ते में। तो इनके ये जो भी मंदिर थे ना फ्रेंड्स, इन, इनके ऊपर सभी के नाम लिखे हुए थे कि ये मंदिर किस माता का या किस उद्देश्य से ये मंदिर बना था, तो उन्हें मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई। तो देखिए चलते हैं आगे। ये देखिए पहाड़ कितने अच्छे लग रहे हैं, है ना, असली पहाड़ों की जैसी फीलिंग आ रही है जैसे कटरा में थे। ये देखिए ऊपर से मैं दिखा रही हूँ पूरा मंदिर। ये गणेश जी की मूर्ति है बड़ी सारी, जो नीचे से आपको दिख रही थी। चलते हैं और ऊपर। ये देखिए बच्चे <laughs> मेरे से पहले आगे दौड़ रहे हैं। तो ये देखिए हमें मतलब समझ में नहीं आ रहा था कि कहाँ से जाना है, यहाँ से जाना है या वहाँ से जाना है। तो पंडित जी ने हमें आवाज़ लगाई, वो देखो सामने बैठे हैं कि आ जाओ यहाँ पे दर्शन करने के लिए। तब हम अंदर गए कि ये देखिए उस साइड भी सीढ़ियाँ थी ना, तो समझ नहीं आ रहा था कि वहाँ से ऊपर जाना है कि यहाँ से। तो पंडित जी ने आवाज़ लगाई इसलिए हम आ गए। ये देखिए ये है माता जी का मंदिर फिर से। ये अब यहाँ पे देखिए गुफा है, गर्भ गुफा है। तो हमें पता नहीं था कि यहाँ पे दर्शन करने के बाद आगे गर्भ गुफा है, तो पंडित जी ने ही हमें बताया कि ये देखिए मैं एक बार बाहर आ गई हूँ वापस दर्शन करके। तो ये देखिए पीछे से आवाज़ लगाई पंडित जी ने कि यहाँ से क्यों जा रहे हो, गुफा के अंदर से होते हुए जाओ, अच्छा लगेगा आपको, माता जी की गर्भ गुफा है ये। तो देखिए यहाँ गुफा के पास करनी माता की फ़ोटो लगा रखी है। ये देखिए मंदिर उनका छोटा सा बना रखा है। तो ये देखिए सामने मैं दिखा रही हूँ आपको गुफा, गुफा से निकल के मैं बाहर आ गई हूँ। तो ये देखिए चलते हैं आगे। ये देखिए रास्ते में ये देखिए भोले बाबा की कितनी बड़ी तस्वीर है, है ना, सॉरी मूर्ति है ये। देखिए इतनी बड़ी मूर्ति है ये। ये मूर्ति सड़क जब बाहर रोड पे जब निकलते हैं ना तो रोड पर ये रोड पे ही ये इतनी बड़ी मूर्ति दिख जाती है बड़ी सारी। देखिए यहाँ पे मैं आ गई हूँ। ये शायद भैरव बाबा का मंदिर था। तो यहाँ से यहाँ पे भी मैंने मत्था टेक लिया अपना। थोड़ी और आगे चलते हैं। यहाँ पर मुझे मिल गई थी प्रसाद, पंडित जी ने मुझे प्रसाद दे दी थी, उसको मैं खा रही हूँ, खाते हुए चल रही हूँ आगे। अब मैं सीढ़ियों से नीचे उतर रही हूँ पीछे की तरफ। तो देखिए चलते हैं आगे। ये देखिए यहाँ का निर्माण हो रहा है, मंदिर अभी और बड़ा हो रहा है, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रही थी। ये सीढ़ियाँ हैं पीछे की। मैं भी यहाँ पे काफ़ी सालों से आई हूँ, कम से कम मेरे को आठ साल हो गए। आठ साल के बाद आई हूँ, तो मैं भी इसको देख रही हूँ कि कितना आगे बढ़ गया है मंदिर। ये था उसका पार्क मंदिर का, और ये देखिए अभी और बन रहा है। तो चलते हैं और आगे।
भुवनेश कृष्णा मेरे साथ है, हस्बैंड जी साथ नहीं है, किसी काम से गए हैं। ये देखिए अब मैं आ गई हूँ बड़ी गुफा, ये, ये वो शायद छोटी गुफा थी और ये है गर्भ गुफा, ये बड़ी गुफा है। देखिए जब मैं यहाँ आई थी तो यहाँ अंदर आते हुए बहुत डर लग रहा था क्योंकि हम अकेले ही थे, कोई नहीं था। ये देखिए एकदम पहाड़ों मतलब पतली सी संकड़ी सी जगह से निकलते हुए एकदम पहाड़ों की जैसी फीलिंग आ रही है ना। तो यहाँ से मैं अंदर जा रही थी, तो मैं सोच रही थी कि यहाँ से अंदर जाने का और आगे जाने का रास्ता है भी है नहीं है पता नहीं, आगे का रास्ता शायद बंद है। तो कुछ देखिए पीछे लोग हैं, कुछ लोग और भी थे, वो आए थे यहाँ तक और घूम के वापस चल गए, तो उनको डर लग रहा था। तो हमने हिम्मत, देखिए मैं पीछे देख रही हूँ उनको कि आगे रास्ता है या नहीं, वो आए और चले गए। तो मैं हिम्मत करके चलती हूँ आगे। यहाँ पे कृष्णा मेरे को कह रहा है कि मम्मी कोई बात नहीं, माता जी के दर्शन करने आए हैं, जो भी होगा सब अच्छा ही होगा, आप चलो आगे चलो आगे चलो। तो इसलिए देखिए मैं चलती हूँ और आगे, जो होगा सो देखा जाएगा, रास्ता होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो घूम के वापस पीछे की तरफ आ जाएंगे। तो चलते हैं और आगे। रास्ते में देखिए पानी है नीचे, क्योंकि ये जो पतली सी ये जो पहाड़ है, पहाड़ों के और ये गुफा के अंदर से जब हम आ रहे थे तो नीचे पानी भी था, तो थोड़ा पानी से डर लग रहा था, थोड़ा अंधेरा था। ये देखिए आगे चल के फिर रोशनी थी, बल्ब लगा रखा था, पर एक बार यहाँ से अंधेरा लग रहा था हमें। तो देखिए <laughs> ध्यान से चल रही हूँ मैं कि पता नहीं पानी है और कुछ खड्डा ना आ जाए, कुछ गहरी जगह, कोई कुआं वगैरह होता ना, डर लगता है कि वो सब ना आ जाए। ये देखिए मंदिर आ गया था रास्ते में, माता जी का चूड़ियाँ लगा रखी हैं लोगों ने, यहाँ मन्नत मांग रखी है। तो मैंने वहाँ पे मत्था टेक दिया और चलती हूँ। और आगे ये देखिए आगे मुझे एक बल्ब दिखाई दिया, रोशनी दिखाई दी, तब थोड़ी हिम्मत बन गई कि चले आगे चलते हैं। ये देखिए लाइटें, तो चलते हैं और आगे। मैं यहाँ पे लाइट दिखा रही हूँ आपको। और ये जो है, ये देखो कृष्णा को रास्ता मिल गया आगे। कृष्णा मेरे को यहाँ पे बता रहा है कि मम्मी आगे मंदिर है, चलो आगे चलो। तो देखिए आगे है मंदिर, ये है माता जी का मेन मंदिर। अंदर जो होता है ना, माँ वैष्णो, काली माता, लक्ष्मी माता, सरस्वती माता बैठे हुए हैं यहाँ पे। ये वो मंदिर है अंदर की, अंदर का गर्भ गुफा का मंदिर, अंदर का मंदिर, मेन मंदिर। तो देखिए मैंने दर्शन कर लिया। पंडित जी यहाँ से मेरे को कुछ बातें कर रहे थे, मैंने उनको उनसे थोड़ी सी बातें की, उन्होंने जो पूछा उनके सवालों का जवाब दिया और बाहर आ गई। ये देखिए दर्शन हमारे सारे हो गए। बच्चे कितने खुश हैं ना, उन्हें उन्हें अंदर की ये गुफा में जाके वहाँ पे इन्हें बहुत अच्छा लगा, तो ये बहुत खुश है। ये तो फिर से जिद कर रहे थे मम्मी एक बार और चलते हैं गुफा में। मैंने बोला नहीं वैसे एक बार बहुत है, आप लोगों को जाना तो जा, जाओ, मैं नहीं चलूँगी। अब ये देखिए ये है लक्ष्मी माता की तस्वीर, साथ में थी सरस्वती माता की तस्वीर और साथ में थी काली माता की तस्वीर। बहुत बड़ी बड़ी मूर्तियाँ बना रखी है। ये है पार्क पीछे का। ये देखिए कितनी बिल्डिंग है आगे। ये देखिए बड़ी सारी यहाँ पे और निर्माण हो रहा है मंदिर का।
और यहाँ पे अंदर दुकानें भी लगी हुई थी। आ, किसी को होता है ना जब मंदिर में आई हो तो किसी को कुछ खरीदना हो, शॉपिंग वगैरह करना हो तो उसके लिए ये देखिए चलते हैं आगे। ये देखिए सामने दिख रही है, वो देखिए ये है दुकानें। ये देखिए कितने बड़े बड़े पिलर, पता नहीं यहाँ पे क्या शायद कुछ बन, बनेगा, यहाँ पे कुछ तो बनेगा। तो ये उससे पहले देखिए दुकानें लगा रखी हैं। ये है ज्वेलरी की दुकानें थी, आर्टिफिशियल ज्वेलरी होती है ना जो हम लेडीज़ लड़कियाँ लड़के पहनते हैं, वो कड़े वगैरह। ये देखिए बच्चों के, बड़ों के, छोटे के, ये बस यही सब दुकानें थी यहाँ पे। बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिल रही थी। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। कुछ लेडीज़ खरीद भी रही थी, मैंने भी देखा था यहाँ पे कि कुछ लेना हो तो, पर मैंने कुछ लिया नहीं क्योंकि मुझे कुछ मतलब पसंद नहीं आया, मुझे ज़रूरत भी नहीं थी कुछ लेने की, महसूस नहीं हुई मुझे। ये आगे हूँ मैं मंदिर से बाहर, हस्बैंड जी आ गए हैं लेने के लिए, वो वही लेके आए थे, किसी काम से बाहर गए थे और अब वो लेने के लिए आ गए हैं। चलते हैं हस्बैंड जी के पास अब घर पे चलने के लिए। यहाँ पे देखिए मैं चप्पल पहन लेती हूँ। यहाँ पे मैं अपने स्लीपर्स खोल के गई थी मंदिर के अंदर, शॉप के पास जहाँ से हमने प्रसाद ली थी वहाँ से मैंने चप्पल पहन ली है। ये देखिए सामने हस्बैंड जी थे। बच्चों ने जिद किया कि हमें गोलगप्पे खाने हैं तो उनको गोलगप्पे खिला देते हैं। मैंने नहीं खाई, मैंने पिया था जूस। तो मैंने उनको बोला मेरे को गोलगप्पे नहीं खाने, आप मेरे को जूस पिला दो। तो वो मेरे लिए गन्ने का जूस लेके आए थे, मैंने गन्ने का जूस पिया था। तो चलते हैं अब घर पे चलिए।
तो फ्रेंड्स शाम के बज गए सात, मैं मंदिर जाके आ गई हूँ और आज का वीडियो यही पे समाप्त करते हैं। तो मिलते हैं कल एक नए व्लॉग के साथ।